हलो वीवर्स वेलकम टो एक्स्प्लोरर्स एंड डिस इस बाइक न्यूज अज के पहला न्यूज आपडेट है वह आ रहा है ऑटो एक्सपो 2020 को लेके और यहां पे जो यह इवेंट होने वाला है आप जानते ही है यह सबसे बड़ा इवेंट है कोई भी ऑटो एक्सपो सबसे बड़ा इवेंट होता है कोई भी ऑटो कंपनी के लिए लेकिन यह इवेंट अभी इस साल में जो होने वाला है 7th February से लेके 12th February लेकिन उसमें Hero, Royal Enfield, Toyota, Ford और Jeep यह कंपनी भाग नहीं लेंगे यानि के यह कोई भी गारी लेके नहीं आएंगे इसमें नेक्स्ट जो आपरेट आड़ा है वो आ रहा है KTM के तरफ से KTM 390 Adventure यह बाइक के रिलेटेट एक वीडियो बहुत पहले हम लोगों ने बनाया था वो अभी आई बेटन में आप लोगों मिल जाएगा और यह जो बाइक है यह अभी कुछ दिनों में ही लांच होने वाला है शायद ऑक्टोबर में ही लांच होने वाला है इंडिया में और इसका फिर से एक टेस्टिंग करते हुए एक फोटो और कुछ वीडियो निकल के आया है जहाँ पे हम लोगों को दिख रहा है कि यह बाइक रोड में इंडियान रोड में और नाइट में भी इसका यूज किय जा रहा है और देखा जा रहा है यह बाइक ठीक ठाक है या नहीं नेक्स्ट अपडेट आ रहा है यूए मोटर हुट के तरफ से और यूए मोटर सब जानते है यह एक अमेरिकन ब्रैंड है जो अभी दो साल पहले ही इंडिया में आये थे अपने कुछ नए बाइक को लेके और अभी तक तो बहुत सारे डिलर्सिप कैंसल भी हो गया है मतलब वो लोग छोड़ रहे हैं डिलर्सिप और अभी शायद बहुत जल्दी यह कंपनी इंडिया से बापस जाएगी यानि के अभी कोई भी बाइक अप लोग को नहीं देखने को मिलेगा और जो सापोर्ट है वो बहुत जल्दी इंडिया में लॉंच होने वाला है लेकिन यहां पर एक बहुती सैड चीज यह है कि यह जो बाइक होंगे यानि के जो आई स्मार्ट और सूपर स्प्लेंडर बाइक है इन दोनों ही बाइक में जो पावर फिगर होंगे वो बहुत कम हो जाएंगे जो अ और वही एक निया बाइक इंडिया में लॉंच होने वाला है जो बाइक है और यह बाइक बहुत जल्दी दिया में लॉंच होने वाला है और इसका जो प्राइज pipe है यह प्राइज निकल का आया है वह ए 18.73 लैक्स एक शोरूम डेली जो शीफन अपडेट आ रहा है वह हों बहुत जल्दी यानिके 18 मांथ के अंदर इंडिया में एक नई बाइक लॉंच करेगी जो बाइक होगी एक क्लासिक रेट्रो लुकिंग बाइक और जो राइवल बनेगी जो रॉयल एंफिल क्लासिक सीरीज या फिर जो थांडर बर्ड सीरीज है उन सब बाइक होगा और यह बाइक होने बाला है यह क्लासिक बाइक होने बाला है और यह बाइक अभी होंडा की तरफ से आएगा मतलब बहुत ज्यादा अच्छा ही होगा यह बाइक तो देखते हैं क्या होता है आज का जो सेवेंध अपडेट आ रहा है वह आ रहा है बाजाज की तरफ से बाजाज ए गुछ पूटोव है वह भी निकल खाया है जो इसका खूणसेटी बना है उसका फोटोज निकल कर आया है और इस बाइक में एक डूटल सिलिंडर इंजिन होगा और यह 400 सीसी का बाइक होगा और इसका जो इंजिन होगा यह आईएगा ट्रायम्फ की तरफ से आप जानते हैं ट्रायंफ और बाजज की बीच में एक कोलाबरेशन हुआ है और भी बहुत सरे बाइक आएंगे इसके रिगार्डिंग तो यह जो बाइक है इस बाइक का अभी कोई भी डेट निकल के नहीं आया है कब लाँच होगा लेकिन यह जो बाइक है इसके रिगार्डिंग एक वीडियो डेडिकेट वीडियो डिटेल वीडियो बहुत ही जल्दी आयेगा मतलब जो नेक्ट वीडियो होगा वो इसी के रिगार्डिंग होगा तो उसके लिए अभी से इस चैनल को सब्स्राइब कर दीजिए आप लो के साथ लेकिन इसका BS6 भेरियेंट अभी पूरी तरीके से रेडियो हो गया है और इसका टेस्टिंग भी खतम हो गया है और यह सब बाइक बहुत जल्दी कभी भी कोई भी दिन लॉंच हो सकता है तो उसके लिए अगर आप कोई भी रोयल एंफिल्ड बाइक खड़ितने व बाइक में अभी दिवाली के कारेंद थोड़ा बहुत डिसकाउंट मिलेगा और यह जो थोड़ा बहुत डिसकाउंट है यह लगभग 80,000 रुपे तक का डिसकाउंट अपलोग को मिलेगा यहां पे बहुत सारे मॉडल है जैसे की RS जो मिलता है Street Triple RS, Bonneville और भी बहुत सारे मॉडल है और Ninja Series का भी बहुत सारे बाइक है जो आता है कावसागी के तरब से तो अगर आप यह बाइक लेना चाते हैं तो आभी ले सकते हैं क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा डिसकाउंट मिलने वाला है आज का जो लास्ट आपडेट आ रहा है वो आ रहा है बेनेली के तरब से बेनेली लियोंचीनो 250 इंडिया में लॉंच हो गया है और इसका जो प्राइस है इंडिया में वह है 2.50 लैक्स एक्सोरूम डेली और इसके रिगार्डिंग भी एक वीडियो हमारे चैनल में आप लोग को मिल जाएगा वह अभी आई बटन में मिलेगा और उस वीडियो को जरूर चेक करें तो यही था आज का वीडियो अगर यह वीडियो आप लोग को पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक किजिए दोस्तों के साथ share कीजिए नीचे comment कीजिए आप लोग को और क्या क्या जानना है अगर कोई भी news के regarding कोई detail कुछ जानना है तो वह आप लोग comment कीजिए नीचे और इस चैनल को subscribe करने मत भूले और आप लोग हमें Instagram, Facebook और Twitter में भी follow कर सकते उसका link नीचे description में मिल जाएगा thanks for watching see you in the next video